Hello aspirants, welcome to Adda247 CLAT channel. और आज हम एक इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, ये है FIR। तो FIR एक बहुत ही खतरनाक टर्म है, हम सब ने सुना है, पर आज की वीडियो में जानेंगे कि अगर आप कभी ऐसी सिचुएशन में फंस जाते हैं तो कैसे FIR file करना है, क्या-क्या टाइप्स ऑफ FIR होती हैं और क्या ज़रूरी है आपके लिए जानना। और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चाहे आप law से हो चाहे कोई भी बैकग्राउंड से हो, आपको पता होना चाहिए कि FIR कैसे फाइल करते हैं, कब फाइल करते हैं और किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। तो आइए जानते हैं, इंडियन लॉज के हिसाब से समझते हैं कि FIR क्या होती है, कितने टाइप की होती है और आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो जानने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहिए और इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए, ठीक है। तो FIR का मतलब होता है first information report. तो जब भी हम एक जस्टिस की डिमांड करते हैं तो जस्टिस की डिमांड में पहला स्टेप होता है FIR. अगर आपके साथ कुछ भी एक क्रिमिनल मैटर हुआ है तो उसके लिए पहला स्टेप है आपको FIR file करना है। और ये हमारे लॉज में criminal procedure code, जो कि अब भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता हो चुका है, तो criminal procedure code के section 154 में इसका मेंशन है। तो ये जो है फॉर्मल रिकॉर्ड होता है आपके कंप्लेंट का, जो भी आप कंप्लेंट करते हैं उसका एक फॉर्मल रिकॉर्ड इसे माना जाता है। अब जैसे ही, अब पर्पस क्या है, अब पर्पस ये है कि जैसे ही आप FIR करते हैं तो पहली चीज़ इन्वेस्टिगेशन शुरू हो जाती है, उसका एक ऑफिशियल रिकॉर्ड बन जाता है और उसके अगेंस्ट एक लीगल एक्शन लिया जाता है। तो इन तीन चीज़ों के लिए, ये तीन चीज़ें जो लिस्ट आउट हैं, इन तीन चीज़ों के लिए FIR काम आती है। अब देखते हैं कि FIR file कैसे कर सकते हैं। अगर आप कोई ऐसी सिचुएशन में फंस जाते हैं जहां पे आपको FIR करने की नीड है तो ये पर्पस आपको हेल्प करेगा। तो पहला है कि आपको पुलिस स्टेशन जाना है, जो भी आपका नियरेस्ट पुलिस स्टेशन है आप वहां पे जाकर अपनी कंप्लेंट लिखा सकते हैं। That is the first step. Second step is provide detail. आपको अपनी करेक्ट डिटेल्स प्रोवाइड करनी है, एकदम एक्यूरेट डिटेल्स, क्या-क्या हुआ, कब हुआ, किस ग्रेविटी का इंसिडेंट हुआ, ये सारी डिटेल्स आपको प्रोवाइड करनी पड़ेंगी। तो डिटेल्स प्रोवाइड करिए और आपको पुलिस स्टेशन जाना है। थर्ड है रिटर्न स्टेटमेंट। तो it is very important कि आपका जो स्टेटमेंट है वो रिटर्न फॉर्मेट में होना चाहिए। तो जब आप वहाँ पे अपना स्टेटमेंट बताएंगे तो पुलिस उसको राइट डाउन करेगी, ठीक है। और या फिर आप खुद भी उसे लिखकर सबमिट कर सकते हैं, आप खुद भी लिखकर सबमिट कर सकते हैं, पुलिस के भरोसे बैठना ज़रूरी नहीं है। चौथा है और सबसे इम्पोर्टेंट है सिग्नेचर। जब आपकी एक बार रिपोर्ट बन जाए, अगर पुलिस रिपोर्ट बना रही है तो आपको उस रिपोर्ट को पढ़ना होगा कि क्या आपने जो बताया है वही लिखा है या इसके अलावा कुछ लिखा है या फिर कुछ नहीं लिखा है। तो ये आपको क्रॉस चेक करना है और क्रॉस चेक करके आपको साइन करना है उसको कंफर्म करने के लिए कि आपकी FIR सही थी। और इससे भी इम्पोर्टेंट, आपको अपनी FIR की कॉपी मांगने का पूरा अधिकार है। You have got the legal right to claim the copy of your FIR for free. So please do not forget to claim the copy of your FIR whenever you are filing FIR. This is very important.
अब देखो आपके कुछ राइट्स हैं यहाँ पे, जो भी कंप्लेनेंट होता है उसके कुछ राइट्स हैं जो हमारे लॉज प्रोवाइड करते हैं। पहला है फ्री ऑफ चार्ज। कभी भी FIR फाइल करने से आपको कोई पैसा डिमांड नहीं कर सकता। If someone is demanding money then it is a false, आप वहाँ पे मना कर सकते हैं पैसा देने के लिए। Then copy of FIR, once your FIR is filed you can claim the free copy of your FIR and timely response. You can follow up with the police to ensure the timely response of your FIR. अब क्या होता है जब एक बार आपकी FIR फाइल हो जाती है, तो अभी हमने देखा प्रोसेस क्या होता है, हमने स्टेप्स देखे कैसे FIR फॉलो करना है। अब क्या होगा, जैसे ही FIR फाइल हो जाएगी इन्वेस्टिगेशन शुरू हो जाता है, क्योंकि FIR हमने बताया पहला स्टेप होता है जस्टिस के लिए, तो उसके बाद शुरू होती है इन्वेस्टिगेशन, जिसके आधार पे पुलिस चार्जशीट फाइल करती है, उसी के बेसिस पे पुलिस चार्जशीट फाइल करती है और उसके बाद शुरू होती हैं कोर्ट प्रोसीडिंग्स, जिससे आपको फाइनल जस्टिस मिलेगा, जहां पे हम पहुंचते हैं एक्विटल और कन्विक्शन के ऊपर। तो ये प्रोसेस है आपके FIR फाइल होने के बाद। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये हैं कि आप जो डिटेल्स देंगे FIR में वो एक्यूरेट होनी चाहिए, तो आपको एक्यूरेसी पे बहुत ज़्यादा फॉलो करना है। और दूसरा है फॉलो अप, क्योंकि हम जानते हैं कि इंडियन सिस्टम कैसा है, हमारा जस्टिस डिलीवरी सिस्टम स्लो है, तो आपको पुलिस स्टेशन पे जाकर फॉलो अप करना पड़ेगा, ट्रैक रखना पड़ेगा कि अभी तक आपके कंप्लेंट पे एक्शन लिया गया या नहीं लिया गया, तो ये चीज़ आप फॉलो कर सकते हैं। लीगल एड, अगर आपको लगता है कि आपको एक लीगल एड की ज़रूरत है, आपको एक एडवोकेट करना है, तो ये भी हमारा आर्टिकल 21 के अंदर जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन एक फंडामेंटल राइट देता है, इस राइट के तहत आप फ्री लीगल एड डिमांड कर सकते हैं। तो हर डिस्ट्रिक्ट में एक बॉडी होती है जिसका नाम होता है district legal service authority. District legal service authority, ये अथॉरिटी आपको फ्री में लीगल एड प्रोवाइड करेगी, तो आप ये बिल्कुल फ्री ऑफ चार्ज क्लेम कर सकते हैं। अब आइए समझते हैं कि what are the different types of FIR. तो ये भी एक ज़रूरी एस्पेक्ट है। जनरल FIR जो हमने डिस्कस किया उसे हम बोलते हैं जनरल FIR, जहां पे आप अपने नियरेस्ट पुलिस स्टेशन पे जाकर अपनी कंप्लेंट लिखा सकते हैं। अगला होता है Zero FIR. Zero FIR का मतलब है, अगर मान के चलिए आप बिलोंग करते हैं दिल्ली से और आप बैंगलोर ट्रैवल कर रहे हैं और वहाँ आपके साथ कोई क्रिमिनल केस हो जाता है, तो उस केस में आप अपने नियरेस्ट स्टेशन यानी कि बैंगलोर में जिस जगह पर आप हैं उस जगह के नियरेस्ट पुलिस स्टेशन पे जाकर आप कंप्लेंट लिखा सकते हैं। क्योंकि अदरवाइज जनरल FIR में क्या होता है, अगर आप दिल्ली के आपके घर से चोरी हो गया तो आप नियर बाई कंप्लेंट लिखाएंगे, लेकिन अभी आप बैंगलोर में हैं तो आप बैंगलोर में कंप्लेंट लिखा सकते हैं। इसी को बोला जाता है Zero FIR. थर्ड होता है ई FIR। ई FIR अभी रिसेंटली जिस सिंस हम डिजिटल इंडिया में काफ़ी ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं डिजिटल चीज़ों को, तो उसमें वन ऑफ द एस्पेक्ट है ई FIR, ताकि लोगों को पुलिस स्टेशन जाके ह्यूमिलिएशन ना झेलना पड़े, तो उसके लिए हमने लॉन्च किया ई FIR। आप अपनी कंप्लेंट्स ऑनलाइन रजिस्टर कर सकते हैं गवर्नमेंट की प्रॉपर वेबसाइट से, तो वहाँ पे जाके आप अपनी कंप्लेंट लिखा सकते हैं।
अब होता है चौथा cross FIR. Cross FIR मतलब जब मान के चलिए दो लोगों की एक साथ झगड़ा हो जाए, जैसे मान के चलिए कि मेरा नेबर आके मुझे मार रहा है और मैं भी उसे मार रहा हूँ, तो ये दोनों केस में हम दोनों जाके सेम कंप्लेंट लिखाएंगे, राइट। तो our complaints will cross each other, that is called as a cross FIR. दोनों कंप्लेंट क्या लिखा रहे हैं, ये मुझे मारा, वो भी बोल रहा है ये मुझे मारा, this is called as a cross FIR. एक होता है काउंटर FIR. अब मैंने अपने नेबर को मारा, नेबर ने जाके कंप्लेंट लिखाई कि ये मेरे को मारा, तो मैंने काउंटर में क्या FIR किया, क्योंकि ये मेरे घर में चोरी किया था इसलिए मैंने इसको मारा, this is called as a counter FIR. तो एक FIR को काउंटर करने के लिए जब हम दूसरी FIR डालते हैं तो इसको बोलते हैं हम counter FIR. Delayed FIR, delayed FIR का मतलब क्या होता है, यहाँ पे आपको प्रूफ देना पड़ता है कि किसी महत्वपूर्ण कारण से, किसी इंपॉर्टेंट रीजन से आप समय से FIR फाइल नहीं कर पाए। ये जनरली रेप विक्टिम्स को अलाउ किया जाता है, या ऐसी कोई अदर मेडिकल प्रॉब्लम्स या कोई ऐसा harassment because of the mental trauma आप तुरंत उस चीज़ पे एक्शन नहीं ले पाए। तो मान के चलिए आज के डेट पे आपके साथ खुदा ना खास्ता अगर कुछ गलत होता है तो आप हो सकता है कि तुरंत डिसीजन नहीं ले सकते, लेकिन आप छः महीने बाद जाके FIR ज़रूर कर सकते हैं। तो ये कंसेप्ट है डिलेड FIR का, ये राइट हमें हमारे लॉज देते हैं। तो ये रही FIR की पूरी डिटेल। आई होप आपको पसंद आया होगा। डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम चैनल की आईडी है, आप कमेंट करिए अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं, अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है, we will be happy to help you. And for more such informative videos, follow us, follow our channel, and I will see you in the next video. Thank you.